तो तैयार हो जाएए अपना टाइम के लिए तो आप सब एक कमफिटेबल पॉस्चर में बैच जाएं आप मेरी तरह चेर पे भी बैच सकते हैं जैसे मैं बैठी हुई हूँ या आप बेड के उपर भी बैच सकते हैं पर आपको याद है ना तीन जो लॉक्स लगाने हैं पहला लॉक अपने पैरों को क्रॉस करना है दूसरा अपने उंगियों के बीच में उंगियों को डालना है और तीसरा अपनी आँखों को बंद करना है तो फटा फट से बैच जाएं एक कमफिटेबल पॉस्चर में आप सपोर्ट भी ले सकते हैं अपना बैक सपोर्ट और उंगलियों के बीच में उंगलियों को डाल ले और अपने गोद में रख ले और धीरे-धीरे से जेंटली अपनी आखे बंद कर ले और इस समय तीन गहरे लंबे सासे लीजे नाके द्वारा लेते हुए उसे मुझ से बाहर निकाले बहुत अच्छे अब वापस से अपनी सरल सासों पर अपना ध्यान लगाएं और देखे की कैसे सासे भीतर आ रही है और कैसे सासे बाहर जा रही है सर से लेकर पाओ की उंगलियों तक आप पूरी तरह से शान्थ हो चुके हो कि वापस से बाहर आपस से बाहर रहा है इस समय देखे कि क्या कभी मैंने किसी पशुपक्षी को तंग किया है क्या कभी मैंने छोटे से पपी की तेल खीची है या किसी पक्षी पर पत्थर मारा है या मेरे दोस्त ने ऐसा कभी कुछ किया है पर अब मैं समझ गया हूँ कि पशुपक्षियों को भी दर्द होता है जैसे कि मुझे होता है अब से मैं किसी भी पशुपक्षी को तंग नहीं करूगा मैं अब से उनकी रक्षा करूँगी पशुपक्षी भी हमारे दोस्त है और हमेशा याद रखेंगे कि मैं एक कमपाशनेट परसन हूँ जब भी आप तयार हो धीरे धीरे अपने पैरों की उंग्लियों को हिलाए अपने हातों की उंग्लियों को हिलाए अपने हातों को खोले और अपने दोनों हथेलियों को रब करे और पाँच सेकिंड के लिए अपनी आखों पर रखे पाँच, चार, तीन, दो, एक और शुन और एक मुस्कुराहट के साथ अपने हाथ हटाएं और अपनी आखे खोले बहुत अच्छे दोस्तो, मैं आशा करती हूँ कि आपको अपने साथ समय बिता के अच्छा लगा होगा और इस कमपैशन को सदैव अपने भीतर रखे और कमपैशन से ही हर पशुपक्षी, हर व्यक्ती, हर दोस्त को कमपैशन की नजर से ही देखे अच्छे करते हैं अच्छे करते ही हर दोस्तों की आपको अच्छे करते हैं झाल